हेलो फ्रेंड्स, वेल्कम बैक टो मैं चैनल and you are watching CCC, Creative Crafts and Cooking by Free तो फ्रेंड्स, आज में मेरा टॉपिक है कि घर पर मार्केट जैसा फीजा कैसे बनाया जाए आज में आपको तिखाऊंगी अंडर रुपीज 100 means 100 रुपीज के अंदर मार्केट जैसा फीजा जो कि आपको मार्केट में मिलता है 500 या 600 रुपीज का including tax वो आप घर में बना सकते हैं बिल्कुल मार्केट जैसा बहुली टेस्टी चीजी फीजा केवल रुपीज 100 में तो पूरी information share करूँगी आप लोग के साथ की आप कौन-कौन से प्रोडक्ट सीफ कीजी जिसकी वज़े से आपका पीजा बिल्कुल मार्केट के जैसा बनेगा और सबसे पॉफेक्ट बात क्या है कि आज जो मैं पीजा आपको बनाना बता रही हूँ उसमें आपको ओवन की बिल्कुल ज़रूत नहीं है आप घर में ही पीजा बना सकते हैं वो भी कडाईर में कडाईर में सुल का थोड़ा जीब लगा बट देखेगा इसका ट्विस्ट तो स्टार्ट करेंगे हमाराज का वीडियो बट उससे पहले एक छोटी सी रिक्वेस्ट अगर अपने चैनल को फर्स टाइम आए है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ब्योकुल ना भूलें स साथे साथ बैल आइपॉन जरूर प्रेस करें सो दैट कि मैं जो भी नया वीडियो अपलोड करूं उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास पहुच जाए और आप मेरे लेटेस्ट वीडियो को देख पाएं क्योंकि मेरे चैनल पर रोज एक वीडियो अपलोड होता और यह कॉंड के दाने तो सबसे पहले मैंने शिम्रामिर्च को कर लेना है DSC लेने कर लेने है उसके बाद मैं इसको रोज करूंगी पतलेस्ठals में यानिकी जूलियन ह्यूंस में मैं इसको कुछ इस तरीके से कर लेना हैं मैं इसको» लंबे लंबे पीसेश में कर रही हू उसके according आप उसकी shape रख सकते हैं तो मैंने यहाँ पर लंबाई में इनको काट लिया है इस तरीके से बारिक-बारिक capsicum आप काट कर एक side में रख लीजिए तो यह हो गए आपकी capsicum कट कर बिल्कुल ready अब मैं प्याज को काट लेती हूँ प्याज को भी मुझे इसी type से काटना है ध्यार लखेगा कि जो भी veggies आप use कर रहे हैं तो अगर आपने कोई भी veggie लंबे shape में काटी है या फिर julien's की shape में काटी है तो फिर आपको सारी veggies उसी shape में काटनी होती है तब ही वो look wise अच्छा लगता तो मैं यहाँ पर सारी की सारी प्याज इसी तरीके से काट लोगी और ध्यार लखेगा कि जो इसमें ये beach वाला पार्ट निकलता है इसको आप अलग रख दीजे क्योंकि अगर आप इसको भी cut करते हैं तो वो इस तरीके के julien shape नहीं बन पाता है तो beach का पार्ट एक side में रख दीजे और जो इसके side के हैं उनको आप cut कर लीजे और साथी साथ आपके पास ये sweet corn भी ready हो गया है तो अब बात आती है इसका main step जो की है first step जो अकसर सभी लोग skip कर देते हैं तो वो step मैं आपको बता रही हूँ सबसे पहले मैंने यहाँ पर लिया है कड़ाई में थोड़ा सा butter और इसमें अपनी सारी veggies को one by one fry करूंगी थोड़ा सा ही होता क्या है कि जब आप लोग oven में बनाते हैं तब उसमें veggies oven में ही पक जाती हैं बट अगर आप उसको four to five minutes सी रखते हैं तो veggies थोड़ी कच्ची रह जाती हैं बट आज जो मैं आपको तरीका बता रही हूँ अगर आप इस तरीके से बनाएंगे तब आपकी veggies बिल्कुल भी कच्ची नहीं रहेंगी और आप इसका crunchy test भी ले सकते हैं तो इस तरीके से मैंने पहले प्यास को हलका सा fry किया है केवल 2-3 minutes ताकि उसका पच्चापन निकल जाए साथी साथ corn के दाने भी fry कर लिये हैं और जब ये दोनों चीज़े अच्छे से fry हो गई है तब मैंने इसमें add किया है शिम्ला गर्ज इसको भी मैं 2-3 minutes इसी तरीके से fry कर लूँगी ध्यान नके का ये जितना भी procedure हो रहा है ये low to medium heat पर हो रहा है तो इस तरीके से जब ये अच्छे से fry हो जाए तब मुझे इसको पकाना होता है 2-3 minutes के लिए इस तरीके से ढख कर ताकि अच्छे से पक जाए जब ये अच्छ जब हम इसको पीजा में तो ये अच्छा सा टेस्ट दे थोड़ा साल्ट भी एट कर दिया है ताकि जो टॉपिंग से हमारी पीजा की वह थोड़ी सौल्टी हो जाए जब हम इसको पीजा पर एपलाई करें तो ये हमको फीकी ना लगे तो इसको मैं निकालकर रख लूँग अगर आप टमाटर डाल देते हैं तो आपकी जो सबजियां है वह क्रंची ना होकर लिक्विडी हो जाती है तो टमाटर को भी यहां पर डिसीडिट कर लीजिए मेंस इसके जितने भी बीज है उनको निकाल दीजिए और फिर इसको भी इसी शेप में इस तरीके से कट कर ली निये तोपिंग्स रेडी अब बात आती है कि हम ओवन का यूज नहीं कर रहे हैं हम यूज कर रहे हैं कड़ाओ का तो गड़ाओ में मैं थोड़ा सा सॉल्ट टाल दिया है यह सौल्ट इसको पहले भी बेकिंग में यूज कर चुकी हूं और थोड़ा सा सॉल्ट का मुझे तो इसको अच्छे से आप कड़ाई में फैला दीजिए फिर उसके बाद मेरे पास है यह स्टेंड को रखना है आपको इस कड़ाई में इसी के उपर रखकर हम अपने पीजा को पकाने वाले हैं और आप देखेंगे कि जो पीजा का बेस है वो बहुत ही क्रुस्टी बनेगा बहुत डेस्टी बनता है तो यहां पर मेरे पास है पीजा जो कि मैंने मार्केट से सूपर मार्केट से पचेस किया है 25 रुपीज में यह दो पीजा बेस मेरे पास आ गए हैं तो अगर आप एक पीजा की बात करें तो आपको 12.5 मिन्स 13 रुपीज का पढ़ गया है पीजा क कर देंगे तो मैं यहां पर ब्रश की हल्प से इसको ग्रीज कर रही हूं अकसर लोग इसको भी स्किप कर देते हैं बट आपको इसी तरीके से ध्यान लखना है तो अब मैं यहां पर यूज कर रही हूं यह पीजा चीज जो की है अमूल की मौजरेला पीजा चीज का मैं तो इस तरीके से ये है मौजुरेला चीज तो मैं इसको कर लोगी ग्रेटर की हेल्प से ग्रेट जो ग्रेटर में सबसे बड़ा वाला ग्रेटिंग सिस्टम होता है वहां से हम इसको ग्रेट करेंगे और आप देखेंगे कि ये जो पिज़ा चीज है वो बहुत ही इसको प्रेस करते हैं तो जो भी वीडियो में अपलोट करूंगी उसका मैसेज सबसे पहले आप तक पहुचेगा और अगर आप एड करना चाते हैं कोई भी कॉमेंट्स तो आप इस वीडियो को स्क्रॉल कीजिए तो यहां पर नीचे की साइड आएगा कॉमेंट्स एड कर तो आप देख सकते हैं कि मॉजरेला चीज पॉफेक्टली ग्रेट हो गया है तो एक पीजा के लिए इतना चीज सफिशेंट है अगर आप इसी टाइप का पीजा बनाना चाहते हैं जैसा कि मैंने बनाया है अगर आपको जाधा चीज बनाना है तब आप इसमें और भी हाफ पीजा अब मैं यहां पर यूज कर रही हूं सेजवान चटनी जो की होती है इसपेशली पीजा पास्ता के लिए सेजवान चटनी आपको जनल स्टोर में या फिर आपको किसी सूपर मार्केट में बहुत ही इसली मिल जाती है यह जो बॉटल है मेरे पास यह उनली 70 तो जब हमने पीजा सॉस इस पर अपलाई कर दी है उसके बाद मैं इस पर अपलाई करूँगी थोड़ा सा ब्रेट मॉजरेला चीज ताकि जब हमारा पीजा हीट अप हो तो यह चीज अच्छे से मेल्ट अप हो जाए और आपको दे बिल्कुल मार्केट जैसा टेस्ट तो अच्छा भी लगे और कलर्फुल भी लगे उसके बाद मैं इसमें एट कर रही हूँ कैपसिकम जिसको हमने थोड़ा सा फ्राई कर लिया है अब जब यह अच्छे से पकेगा पीजा के साथ क्यूंकि पीजा आमको जादा देन नहीं पकाना होता है तो यह वेजी आपको कच मिर्श का पाउडर इसको एट करना बिल्कुल ना भूलिएगा जब भी पीजा बनाए तो इसको जरूर एट करें उसके बाद आता है most important जो की है औरीगेनो अच्छा यह है बहुत ही main important ingredient अगर आपने औरीगेनो पीजा में एट नहीं किया है तब आपको पीजा का टेस्ट अब नहीं आने वाला है साथी साथ आपको एट करना है चिली फ्लेक्स इसको भी थोड़ा सा अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग ही एट कीजे ज्यादा चटपटा पसंद है ज्यादा तीका पसंद है तो अब ज्यादा चिली फ्लेक्स पी ढाल सकते हैं जब हमने सब कुछ ड जो की 15 मिट से मैंने रखा हुआ था लो टू मीडियम फ्लेम पर अभी अच्छे से गरम हो गई है अब बहुत ही केर फुली जो स्टैंड हमने रखा था उसमें मैंने इस पीजा को रख दिया है कोई भी प्लेट अलग से नहीं रखी है सिंपल उस स्टैंड के ऊपर ही इसको नहीं लगेगा कि अच्छे से नहीं पका है ब्लुकुर परफेक्ट टेस्ट आता है आप देख सकते हैं कि चीज बहुत ही अच्छे से मैल्ट हो गई है तो अब टाइम है इसको इस कड़ाई में से निकालने का तो मैं यहाँ पर दो इस पैचुला की हेल्फ से कुछ इस तर बहुत ही टेस्टी बना था अब मैंने इसको पिज़ा कटर की हेल्फ से इस तरीके से कट कर लेना है फोर पीसे में आप इसको कट कर लीजिए उसके बाद आप इसको सर्फ कीजिए गर्मा गरम अगर यह थोड़ा साभी ठंडा हो जाएगा तो इतना अच्छा टेस्ट बिल खाने में उससे भी जादा यमी है तो एक बार इस रेसिपी को ट्राइज जरूर करें और जब भी सर्फ करें तो एक बार ऊपर से इसमें चिली फ्लेक्स और साथी साथ थोड़ा सा ओर अच्छे से स्प्रिंकल कर दें तब ही देता है बहुत ही अच्छा सा टेस्ट अब चीजी क्रीमी टेस्टी पिज़ा आप कर लेडी है तो अच्छा करती हूँ कि आपको आज की रेसिपी का पे अच्छी लगी होगी आप पर एक बारे से रेसिपी को ट्राइग कीजे फिर अपना एक्स्पिरियंस मेरे साथ शेयर करना बिल्कुल ना भूलेगा और अगर उसकी थी वो मार्किट की थी बट अगर आप देखना चाते हैं कि घर पर भी आप चीज बना सकते हैं इस टाइप से इलास्टी सिटी तो नहीं आए कि बट तेस्ट वही आ जाता है तो उसके लिए मैं लिंक दे दूँगी डिस्रिप्शन बॉक्स में या पर इस वीडियो क के एंड में भी तो आप वहां से उस स्क्राइप को भी देख सकते हैं तो चलिए मिलते हैं अपने नेक्स वीडियो में तब तक ये लिए चाटा बाबाई